जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमारे स्क्रीन पे अभी, यह एक Best Logo Design कैसे होता है और आसानी के साथ हम लोग कैसे बनाते हैं, तो वो आप लोग को आज हम <coughs> दिखाने वाले हैं। जैसे ये लोग देखे होंगे तो माथा समझिए झन रह जाता कि ये बने बनेगा कैसे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आप लोग हमारे channel Baba flex print service को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाइए हमारे चैनल पर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अब इसको क्या करते हैं, हम लोग डिलीट कर देते हैं। इसके बाद इसको डिलीट करने के बाद क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग को लेना पड़ता है रेक्टेंगल टूल, जो कि यहाँ आप लोग देख सकते हैं इलिप्स टूल एफ सेवन का। मेरा मकसद सिर्फ आप लोग को दिखाना ही नहीं है, यानी हर एंगल पर कि यह बना है कैसे, यानी इसमें कौन सा ऐसा टूल का प्रयोग किया गया है, हर टूल के बारे में बारीकी से जानकारी देना मेरा कर्तव्य है, जिससे कि आप लोग आसानी से उस चीज़ को समझ सके कि कौन सा ऑप्शन जाके कौन सा नोट को हमने डिलीट किया, जिससे कि यह एक डिजाइन बन गया। और जब से पहले एक रेक्टेंगल ले लेते हैं, रेक्टेंगल लेने के बाद पी दे देंगे तो पेज के सेंटर में आ जाएगा। और यह नोट जो आप लोग देख रहे हैं, शिफ्ट दबा के इसको और छोटा कर लेंगे, इतना छोटा कर लेंगे। अब दोनों को क्या कर लेंगे, कंट्रोल प्लस जी से ग्रुप कर लेंगे। ग्रुप करने के बाद थोड़ा सा इसको इधर ले आएंगे या इसको और थोड़ा सा हम लोग छोटा कर लेते हैं कि मुझे डिजाइन करने में आसानी होगा। उसके बाद क्या करेंगे, जस्ट इसको एक नोड हम यहाँ लेके आएंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, बस जस्ट इसका एक नोड हम यहाँ लेके आएंगे। यानी यह देख सकते हैं कि आसानी से यह नोड बन चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग यहाँ जाएंगे मेनू बार में, इस पर जाने के बाद सॉरी इस क्रॉप टूल में जाने के बाद वर्टिकल स्मूथ डिलीट टूल जो है इसको लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, वो आप लोग देखते रहिए। सबसे पहले मुझे कौन-कौन सा नोड को डिलीट करना है, तो मुझे इस नोड को डिलीट करना है, यहाँ से डिलीट कर देंगे, यह नोड डिलीट हो जा हो गया। उसके बाद यह भी नोड मुझे डिलीट करना है, तो वह एक आसान सा डिलीट हो गया। उसके बाद यहाँ जो देख रहे हैं यह सिर्फ इसके ऊपर है, तो इसको भी हम डिलीट कर देंगे। तो यह भी नोड आप देख रहे हैं कि यह डिलीट हो गया, आसानी से यहाँ से कट चुका है। उसके बाद यह जो आप लोग नोट देख रहे हैं, अब यह इसके अंदर से गया है। इसके अंदर से जाने के बाद यह भी इसी के ऊपर रहेगा, लेकिन यहाँ आने के बाद यह ऊपर हो जाएगा, तो इसको डिलीट कर देंगे। फिर उसके बाद इसको, तो यानी अब यह यहाँ तक यह बिल्कुल ठीक है, यह भी इसके ऊपर होगा, तो इसको यहाँ से डिलीट करेंगे और इसको यहाँ से डिलीट कर, यानी यह भी कंप्लीट हो गया। अब यह भी कंप्लीट हो गया। अब बच गया कि यह, तो यह जो है ये इसके ऊपर जाएगा, तो सबसे पहले इसको डिलीट कर देंगे और इसको डिलीट, यानी अब यह जो रेक्टेंगल बना हुआ यह इसके ऊपर लग रहा। फिर इसके बाद यह यह जो है रेक्टेंगल यह इसके ऊपर रहेगा, तो इसको भी डिलीट कर लेंगे हम, इसको भी हम लोग आसानी से डिलीट कर लेंगे। तो यह देख सकते हैं कि यहाँ से चला अंदर चला गया, फिर यहाँ से होते हुए ऊपर होते हुए यह यहाँ आ गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, कलर फिल करेंगे, जो कि आप थंबनेल में देखा, तो वह कलर कहाँ से फिल करेंगे, तो यहाँ देखिए स्मार्ट टूल पर जाने के बाद हम सबसे पहले यहाँ से कलर चेंज कर देते हैं। इसमें सबसे पहले हम ब्लू ले लेते हैं, तो उदाहरण के तौर पर यहाँ दे दिए ब्लू, उसके बाद यहाँ दे दिए और यहाँ ब्लू दे दिए। उसके बाद अब इसमें क्या करते हैं, कोई दूसरा सा देते हैं तो रेड देते हैं, उसके बाद रेड यहाँ डाल देंगे और यहाँ डाल देंगे। उसके बाद इसमें भी हम लोग दूसरा डाल देते, दूसरा कलर डाल दे रहे हैं आसानी से। इसको यहाँ से डालेंगे, यहाँ से यहाँ, और ये भी हो गया। अब इसको सारे को क्या कर लेंगे हम, इसका आउटलाइन हटा देंगे। तो यह एक देख सकते हैं कि आसानी के साथ बेस्ट डिजाइन बन चुका है, Best Logo Design बन चुका है। और इसी तरह से आप लोग एक डिजाइन और लोगो क्रिएट कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप लोगों को कोटि-कोटि धन्यवाद।